Welcome to Sarita's cookery classes. आज आप और हम मिलकर बनाएँगे सभी की favourite tender coconut ice cream.
आज हम Tender coconut icecream को नेचुरल तरीके से और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ बनाएँगे। तो आप तैयार हैं मेरे साथ बनाने के लिए? यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। Tender coconut icecream बनाने के लिए हम कोकोनट की मलाई लेंगे। कोकोनट की मलाई बहुत पतली नहीं होनी चाहिए। ब्राउन पार्ट को छील करके निकाल देंगे। हम मलाई को मोटी वाली साइड से कद्दूकस कर तैयार कर लेंगे। जब हम icecream को खाते हैं तो ये चंक्स बहुत ही अच्छे लगते हैं। हमने आधा कप बड़े पीसेस में और एक कप कद्दूकस करके मलाई को तैयार किया है। ये ट्रॉपिकल कंपनी की नॉन डेयरी क्रीम है। आप कोई भी अच्छी कंपनी की नॉन डेयरी क्रीम ले सकते हैं, इसे ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। इसे whipped cream भी कहते हैं। ये चिल्ड और मेल्टेड फॉर्म में होनी चाहिए। जब भी whipped cream को यूज़ करना हो, एक घंटा पहले फ्रिज से निकाल करके बाहर रख दें। अब हम एक कप क्रीम लेंगे। क्रीम को एक बॉल में लेंगे। क्रीम को डबल बीटर से चार से पाँच मिनट व्हिप करेंगे। पहले एक दो मिनट लो स्पीड पर, फिर हाई स्पीड पर व्हिप करेंगे। क्रीम को व्हिप करते हुए चार मिनट हो गए हैं। इस तरह की पीक बननी चाहिए। चौथाई कप Milkmaid लेंगे। मैंने इसकी वीडियो अपलोड की हुई, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। Tender coconut icecream को बिना जीएमएस और सीएमसी पाउडर के बनाएँगे। आप देख सकते हैं icecream बहुत ही क्रीमी बनी है। अब हम डेढ़ कप नारियल की मलाई को लेंगे। इसे स्पेचुला की सहायता से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यह icecream बहुत ही जल्दी बनती है, इसे बार बार बीट करके नहीं बनाना पड़ेगा। इसे आप एक बार में सेट करके बना सकते हैं। अब हम Tender coconut icecream को एयरटाइट बॉक्स में फिल करेंगे। आप इस पर फॉइल पेपर भी लगा सकते हैं ताकि icecream में क्रिस्टल ना बने। इसे लिड से कवर कर देंगे। इसे फ्रिज में सात से आठ घंटे रखकर सेट करेंगे। icecream को सर्व करने के लिए चॉकलेट बॉल बनाएँगे। एक ग्लास पर प्लास्टिक को सेट करेंगे। यह चिमटी है। हैंगिंग क्लिप्स लगा करके प्लास्टिक को सेट करेंगे। dark chocolate को मेल्ट करके लेंगे। चॉकलेट को स्पून की सहायता से अच्छी तरह से फैला लेंगे। थिक लेयर लगाएँगे, नहीं तो डीमोल्ड करते समय बॉल टूट जाएगा। इसे आधे घंटा फ्रिज में सेट करेंगे। इसे आधे घंटा बाद फ्रिज से निकाल लेंगे। बहुत ही सावधानी से ग्लास हटाकर इसे प्लेट में रखेंगे। बहुत ही सावधानी से प्लास्टिक को अलग कर देंगे। यह बॉल देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम चॉकलेट बॉल में icecream को सर्व करेंगे। Tender coconut icecream को चॉकलेट बॉल में सर्व करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप ट्राई ज़रूर करें। यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching my video.